स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे how to convert decimal number system to octal number system and then octal number system to decimal number system. तो सबसे पहले हम Decimal Number System को Octal Number System में कन्वर्ट करते हैं। तो डेसिमल को ऑक्टल में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 85 को हम डिवाइड करेंगे 8 के साथ। तो 85 पे 8 की टेबल 10 टाइम्स लगेगी और रिमाइंडर जो है, जो भी बचेगा वो हम राइट साइड पे रख लेंगे। तो ये 5 रिमाइंडर बच गया। उसके बाद 10 पे 8 की टेबल लगाएंगे, 1 एट ज़ार एट, रिमाइंडर बच गया 2। अब हम डाउन टू अप लिखेंगे, लिखेंगे तो अब ये आंसर आ गया हमारे पास 85 ऑफ डेसिमल और इक्वल्स टू 125 ऑफ ऑक्टल। तो हमारा ये डेसिमल नंबर जो है 85 ये कन्वर्ट हो गया है ऑक्टल में। तो ऑक्टल में ये इक्विवेलेंट है 125 के। तो अब हमने इधर भी यही नंबर लिखा है कि 125 को इधर हम अगेन किस में कन्वर्ट करेंगे, डेसिमल में, और देखेंगे कि 85 आ रहा है या नहीं आ रहा। तो हम क्या करेंगे, किस तरह से ऑक्टल नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। तो जब भी हम कोई नंबर डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो उसके अपने बेस के साथ ही उसको ज़रब देते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। अब इसको इस तरह से ऑक्टल को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे कि इसके तमाम डिजिट्स को, 1 को, 2 को और 5 को 8 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर प्लस साइन लगाएंगे, फिर 2 multiply by 8 plus 5 multiply by 8, इस तरह से हमने रख दिया। उसके बाद हम इन पे पावर लगाएंगे 0, 1 एंड 2। 8 एट ज़ार 64, 64 मल्टीप्लाई बाय 1 तो 64 हो गया, प्लस 16, 2 एट ज़ार 16 प्लस एनीथिंग पावर 0, तो ये 8 पावर 0 ये 1 के इक्वलेंट हो जाएगा। Anything power 0 equals to 1, तो ये आ जाएगा 5 मल्टीप्लाई बाय 1 इक्वल्स टू 5। तो स्टूडेंट्स देखें, ये हमारे पास 64 एंड 16 करेंगे तो हो गया 80 एंड ये हो गया हमारे पास 85। तो देखें वापस हमारे पास डेसिमल नंबर हमारे पास कन्वर्ट होके आ गया है वही 85। It means हमने जो Conversion की है ये एग्जैक्ट करेक्ट की है। तो आप इस तरह से किसी भी नंबर को कन्वर्ट करके और बाद में वेरीफाई भी कर सकते हैं कि आपने सही किया है या नहीं। तो इस तरह से आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं।
तो ये थी आज की Conversion कि how to convert decimal to octal and octal to decimal.